हाय, मैं ओम, AUM TECH UPDate को आपको स्वागत करता हूं। आज मैं एक आ, ऐसे Software के बारे में, ऐसे Action पैक के बारे में बात करना चाहता हूं जो लगभग जो भी print करते हैं, जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम करते हैं, जैसे कार्ड प्रिंटिंग वगैरह करते हैं, VISITING CARD हो गया, बर्थडे कार्ड हो गया, वो क्या करते हैं, कार्ड को बनाने के बाद उसको जो लेआउट में सेटिंग करते हैं, जो पेज में print होगा वो print के पेपर में उस जो डिज़ाइन को सेट करते हैं। तो एक एक फ़ोटो को लेके, एक एक डिज़ाइन को लेके, एक एक कार्ड को लेके सेटिंग करने में बहुत सारा टाइम वेस्ट होता है। तो उसी के हिसाब से बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जो ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम कर रहे हैं, वो बोले कि ऐसा एक Action डेवलप करना चाहिए जैसे कि एक क्लिक में हमारा वो काम जल्दी से हो जाए। तो मैंने आज उसी के ऊपर एक वीडियो बना रहा हूँ और ये Action भी आपको Free में मिलेगा। जैसे कि आप अगर इस Action को पूरा कम्प्लीटली वीडियो को देखें, इस Action का काम को देखें, अगर आपको ये Action अच्छा लगता है और आप इसे यूज़ करना चाहते हैं तो बस मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और मुझे उसका स्क्रीन कॉपी मेरे व्हाट्सएप पे दे दीजिए, मैं आपको सेटअप वगैरह दे दूँगा। तो बहुत सारे ये जो मेरे मैं जो Action बना रहा हूँ, ये जो आ, किसी वीडियो का ट्रेनिंग का वीडियो दे रहा हूँ, photoshop रिलेटेड हो या वीडियो एडिटिंग के रिलेटेड हो, वो बहुत लोगों को क्वेश्चन पर, बहुत लोगों के डिमांड पर मैं बना रहा हूँ। जो मेरा जो इंस्टीट्यूट है मोशन ग्राफिक एकेडमी, उसी में बहुत सारे बच्चे आते हैं, बहुत सारे मेरे भी सीनियर जो हैं वो भी आते हैं सीखने के लिए। तो उनका जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के साथ साथ मैं उसको यूट्यूब में इसीलिए डालता हूँ कि ताकि हमारे जो फोटोग्राफर भाई हैं, जो स्टूडियो भाई हैं, वो सब वीडियो से उनका भी कुछ नॉलेज गेन कर सके, उनका भी कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हो सके। तो थोड़ा मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं आगे ऐसे वीडियो ला सकूँ आपके लिए। मेरे चैनल को थोड़ा सपोर्ट कीजिए और मुझे थोड़ा शेयर कीजिए मेरे चैनल को। और ज़्यादा बात नहीं करते हुए आज मैं अभी स्टार्ट करता हूँ मेरा वीडियो कि हम लेआउट कैसे बनाएं। जो VISITING CARD हो गया, एक पेज में हम जो आ, आता है बारह अठारह का जो पेज आता है जिसमें print किया जाता है, तो एक VISITING CARD उसमें तीस VISITING CARD आते हैं, तो हमें तीस बार उसको सेटिंग करना पड़ता है। तो एक क्लिक में वो कैसे होगा, आइए देखते हैं। तो मैं पहले क्या करता हूँ, एक VISITING CARD ले लेता हूँ। आ, तो मैं VISITING CARD, यहाँ पे एक VISITING CARD रखा हूँ, तो ले लिया। देखिए एक VISITING CARD मैंने डिज़ाइन बना लिया है। इसको अभी मुझे print के लिए रेडी करना है, तो print के लिए इसे भेजना है। तो print के लिए मैं कैसे भेजूँ, मुझे एक पेज में उसको सेटिंग करके अब मुझे print LAYOUT बना के भेजना है। तो इसीलिए ये जो Action है VC print layout, visiting card print layout, इसी Action पर जस्ट वन क्लिक करना है आपको और कुछ नहीं करना है। देखिए आपका visiting card automatically print layout में सेटिंग हो गया है। तो सेटिंग हो गया, आप जस्ट इसको print में डाल सकते हो। और बहुत अच्छी बात है, देखिए इसमें जो कट का मार्क है वो भी आ चुका है। आप इसको इसी के हिसाब से आप क्रॉप भी कर सकते हो।
तो सेकंड में हम देखेंगे कि हम बर्थडे के कार्ड को कैसे इसमें सेट करेंगे। तो अभी इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। नेक्स्ट में जाता हूँ एक फोर सिक्स के कार्ड के ऊपर। ये एक फोर सिक्स का इसका एक इनविटेशन कार्ड है। तो उसको अगर हम print LAYOUT में सेटिंग करना चाहते हैं तो सिर्फ मुझे six into four card print layout में क्लिक करना है। देखिए ऑटोमेटिकली ये कार्ड रेडी हो जाएगा print के लिए। अभी ये सेटिंग हो गया है, अभी print के लिए रेडी हो गया है। तो वैसे ही मैं पाँच सात का जैसे हम बर्थडे का कार्ड बनाते हैं पाँच सात में, तो फाइव सेवन में जो बनाते हैं उसको भी सेटिंग करने के लिए हम डिज़ाइन हो गया अभी। तो अभी मैं एक फाइव सेवन का कार्ड ले लिया हूँ। तो जस्ट मुझे फाइव से five into seven card print layout में जस्ट वन क्लिक करना है। देखिए ये ऑटोमेटिकली ये सेटिंग हो गया है, जस्ट मुझे print में डालना है। तो देखिए ये आपका बहुत हेल्प करेगा मुझे लगता है। आप भी थोड़ा इसको यूज़ कीजिए, आपका टाइम बहुत सेव होगा और बहुत फास्ट आप काम कर सकोगे। तो अगर इसी तरह वीडियो चाहते हो और इसी तरह कुछ Action में बना के आपको देता रहूँगा, इसीलिए मेरे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, मेरे चैनल को थोड़ा सपोर्ट कीजिए, थोड़ा सा शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। कमेंट में तो ज़रूर लिखिए कि ये Action आपको कितना अच्छा लगा। ओके, ठीक है, फिर मिलेंगे, तब तक वेट कीजिए।